मैं सीएम की कुर्सी से इस्तीफा देने जा रहा हूं।
आरोप जो भारतीय जनता पार्टी के द्वारा लगाए जा रहे हैं वो दिल्ली की जनता प्रचंड बहुमत देकर ध्वस्त करेगी।
मुख्यमंत्री जी अग्नि परीक्षा से गुजरने के लिए तैयार है।
arvind kejriwal ने इस्तीफे वाला दांव तो चला, मौका और वजह ये थी कि उन्हें किसी तरह से सहानुभूति मिल सके, लेकिन वो सहानुभूति वाला कार्ड तो लोकसभा चुनाव में भी चला गया था, लेकिन उससे काम बना नहीं। परिणाम ये हुए कि इंडिया गठबंधन का एक भी सांसद, एक भी उम्मीदवार नहीं जीता और ऐसे में एक बार फिर से सातों के सात सीटें दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी ने अपने नाम कर लिया। arvind kejriwal की तरफ से चला गया ये दांव काम नहीं कर पाया। इमोशनल कार्ड खेलते हुए अब सीएम कैंडिडेट को लेकर चर्चा भी शुरू हो गई है। arvind kejriwal ने इस्तीफे का ऐलान तो कर दिया, लेकिन इस्तीफे के बाद अब दिल्ली का मुख्यमंत्री कौन होगा, जंग इस पर चल रही है। जी हां, जंग है विचारों की। जो नेता सीएम बनने लायक हैं उन पर अभी विचार विमर्श उतनी गंभीरता से नहीं किया जा रहा, लेकिन जो नेता सीएम बनने के लायक नहीं है या यूं कहें कि नेता भी नहीं है, उन्हें सीएम बनाने की कवायद हो रही है। जी हां, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं आशीष त्रिपाठी आपके साथ और News18 के सोशल मीडिया इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत स्वागत है। दिल्ली में मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने का ऐलान तो कर दिया, लेकिन अब सीएम पद पर कौन काबिज होगा इसके लिए लगातार चर्चा चल रही है और arvind kejriwal मुख्यमंत्री के नाम की बहुत जल्द घोषणा कर शपथ ग्रहण भी करवाने वाले हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री पद की कुर्सी पर आखिर कौन बैठेगा ये भी इस वक्त एक चर्चा का कारण बना हुआ है। चूंकि जो जानकारी अब तक मिल रही है उस पर जानकारी ये मिल रही है कि जो मुख्यमंत्री बनेगा उसका नाम फाइनल हो चुका है और उन नामों में यदि नजर डालें इस वक्त कौन से नाम सबसे ज्यादा रेस में चल रहे हैं। सबसे पहला नाम है arvind kejriwal की उनकी पत्नी sunita kejriwal का, और उसके अलावा saurabh bhardwaj, sanjay singh, संदीप पाठक, manish sisodia का नाम थोड़ा रेस में पीछे चल रहा है, लेकिन इस वक्त सबसे जो मुफीद या फिर सबसे कारगर उम्मीदवार अगर कहे जाएं तो यही नजर आते हैं, क्योंकि इन्हें राजनीति का अनुभव भी है पूरा और arvind kejriwal के ये भरोसेमंद नेता भी हैं। लेकिन भरोसेमंद नेताओं ने झारखंड में क्या किया या बिहार में क्या हुआ ये सब जानते हैं। इतिहास गवाह है कि एक बार मुख्यमंत्री की कुर्सी पर कोई बैठा तो वो कितना भी भरोसेमंद क्यों ना हो, दगा देगा ही देगा। शायद यही डर है arvind kejriwal को, इसलिए किसी अन्य नेता का नाम अभी सामने नहीं आ पा रहा है। हालांकि आतिशी के अलावा और भी कुछ चेहरे ऐसे हैं जो इस कैंडिडेट के तौर पर मुख्यमंत्री बन सकते हैं, इस कैंडिडेट के तौर पर उनका नाम चर्चा में होना चाहिए, लेकिन अभी फिलहाल उनका नाम चर्चा में नहीं है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने इस्तीफा देने के बाद से अब एक और बैठक बुलाई है, क्योंकि ऐलान करने के बाद लगातार ये दूसरी बैठक है जब मुख्यमंत्री के कैंडिडेट के नाम पर चर्चा होनी चाहिए। और अंदर से जानकारी ये भी मिल रही है कि sunita kejriwal का नाम किसी अन्य व्यक्ति से arvind kejriwal ने आगे करवाया, उसका उसके नाम का प्रस्ताव रखवाया।
लेकिन इस पर sanjay singh के द्वारा विवाद उत्पन्न हो गया उस वक्त जब sanjay singh ने इस पर आपत्ति दर्ज कराई और उनका तर्क भी सही है। उनका तर्क यह है कि अगर arvind kejriwal sunita kejriwal को मुख्यमंत्री पद की कुर्सी पर बैठाना चाहते हैं तो फिर उन पर भी परिवारवाद का आरोप लगेगा, उन पर भी सत्ता के लालची होने का आरोप लगेगा और दिल्ली के चुनाव में, हरियाणा के चुनाव में जो सहानुभूति पाने के लिए वो मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने का ऐलान कर रहे हैं, वो शायद वो इमोशनल एंगल वो क्रिएट न हो पाए और ऐसे में एक बार फिर से arvind kejriwal को ढाक के तीन पात हाथ लगे। हालांकि इस पूरे विषय को लेकर जो अपडेट्स मिल रही हैं, जिसमें मीटिंग की बात कही जा रही है कि मीटिंग एक बार फिर से बुलाई गई है और इस मीटिंग में मुख्यमंत्री arvind kejriwal मुख्यमंत्री पद पर जो व्यक्ति आसीन हो उसका नाम फाइनल हो जाना चाहिए, इसी मीटिंग में तय किया गया। और इस पूरे मामले को लेकर जो अब तक चर्चा चल रही है वो इस ओर इशारा भी करे। हालांकि इसके ऊपर BJP के लिए ये दिखाना भी काफी आसान होगा कि अगर केजरीवाल को इस्तीफा देना पड़ रहा है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि वो मुख्यमंत्री पद छोड़ना चाहते हैं। दरअसल वो अपना इमोशनल एंगल क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, जो इमोशनल एंगल लोकसभा चुनाव में नहीं बन पाया, इस चुनाव में वो कैसे बनेगा, आखिर ये arvind kejriwal जवाब तलाशने की कोशिश कर ही रहे हैं। अब sunita kejriwal अगली मुख्यमंत्री होंगी ये तो लगभग तय ही है, लेकिन अभी इस पर मोहर लगना बाकी है। क्या sanjay singh, संदीप पाठक, atishi marlena, saurabh bhardwaj जैसे नेता sunita kejriwal को स्वीकार करेंगे? क्या विपरीत परिस्थितियों में पार्टी को संभालने वाले उन कार्यकर्ताओं, उन नेताओं को इसका पारितोषिक मुख्यमंत्री पद की कुर्सी के रूप में मिल पाएगा? कुछ ऐसे अहम सवाल हैं जिसका जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो को लेकर, इस खबर को लेकर अगर आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका वेलकम रहेगा।